हेलो फ्रेंड्स लॉक्डाउन किचन में आपका स्वागत है मैं हर्शिता जैन आज पना रही हूं बहुत ही ट्रेडिशनल डिश जिसका नाम है मीठी सिवयां कहीं लोग इसे मीठी सिवयां कहते हैं कहीं लोग दूद के जवे और कोहीं वर्मी सैली तो इसकी रशेपी बहुत ही असान है और हम चलों से मिलकर बनाती है यह दूद हमने एक किलो लिया है और इसे हमने उबालने रख दिया गया इस पर जब तक ही दूद हमारा उबल रहा है इतनी देर हम अपने सेवयां को भूनेंगे पैन हमने गरम कर लिया है और इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे देशी की उज़ करना है हमने के टोरी मैंने वर्मी का सैली ली है इसे हमने स्लो गैस पर ही भूनना है यह देखिए यह हलका हलका ब्राउन हो रहा है अभी अभी इसको अभी हम 2-3 मिनट और भूनेंगे यह देखिए यह हमारी ब्राउन हो गई है सेविया और अब हम गैस बंद कर रहे हैं यह दूद हमारा उबल गया है और हम इसमें अपनी सेविया दाल गए यह देखिए 10 मिनट हो गए है और अभी लगबाग इसे हम आदा गंट अब और पकाएंगे तब यह गाड़ा गाड़ा हो जाएगा तब थोड़ा सा हम इसको अच्छा लगेगा यह गाड़ा गाड़ा यह अच्छा लगेगा जैसे खीर का टेक्शर होता है वैसा हमें चाह कर रही हूं से बदाम थोड़े से बदाम मैंने बचा लिए गानिशिंग के लिए और अब हम इसे 10 मिनट तक और पकाएंगे और फिर हम अपनी क्यास को बंद कर दसमेट हमारे हो गए हैं और अब हम क्यास को बंद कर रहे हैं और अब इसे हम लगबाग देड़ गंटा हम ठ उसके बाद एक इसमें ट्विस्ट है वह मैं आपको ठंडा होने के बाद बताऊंगी यह खीर हमारी ठंडी हो गई है जवेकी और आप हम इसे सर्व करेंगे मैंने आपको बताया था कि मेरा इसमें ट्विस्ट है तो ट्विस्ट यह है हम इसमें डाल रहे हैं रोज सिरफ रोज से इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और यह बहुत ही अच्छा भी लगता है इसको हम यह अपने पदाम से गालेशिंग कर रहे हैं और थोड़े सी मैंस में रोज पैटल रहे हूँ यह देखिए हमारी रोज वाली खीर जवे की तयार है और यह जब भी आपका मीठा का मखाने का मन करें तो आप इसे घर में इजीली बना सकते हैं शादी हो, occasion हो, कुछ भी हो, anniversary हो हमारी तो हम इसे बना सकते हैं चलिए इसे खाईए और enjoy करिए आप मिलते हैं अगली वीडियो में और मेरे चैनल को आप subscribe करिए, like करिए, share करिए और comment करिए Bye दोस्तो